तो तब तक चलेगा जब तक यह सरकार इस काले कानून को अपने पिछबॉरे में नहीं डाल देगा ऐसे और एसे और एसे के फुल फुल्फरम है ती किया राश्ट्रिया सवेवे सेवक संग बढ़ा देश के अंदर सेवा क्या किया और एस वालों ने कहां कुर्बानिया दी है जब देश की तमाम शंपतियों को बेचने के बाद फैदा हुआ तो यह सारे पैसे कहां गया पवि देश को बरबाद कर दिया आज देश गर्त में कहीं न कहीं आरेसेस और भाजपा बीदेशी सक्तियों के हाथ में खेल रही है शब से पहले जो शुधीर चौधरी डियने में किसानों को फंडिंग की बात कहता है उसको उस तिहारी को जिसका मालिक भारत का लुटेरा जिसन और अजीर दोवाल जी उसके फाउंडर मेंबर हैं किन किन देशों से चंदा आया जब मनमोहन सिंजी की शरकार में भारत विस्व की तीसरी महाशक्ती थी तब ये लोग कहते थे कि हर साल लाखो करोर रुपे का घोटाला होता है जो राजा हिसंद की छठी आउलाद मोतों क शौदागर आधुनिक भारत का जैचंद प्रधान मंतरी बस मासूर प्रधान मंतरी मगर मच्छों की तरह आशुब हाने वाला प्रधान मंतरी गदी पर बैठा है जब नुटमंदी से फैदा हुआ जब देश की तमाम शंपतियों को बेचने के बाद फैदा हुआ तो ये स आध देने की बात हुई वो पैसे कहां गए जो लोग किसानों पर उंगली उठा रहे हैं आज उन्हें अपने गिरेवान में जाक कर देखना चाहिए भाजपार और आरेसस के लोग जिनके बाप दादा कल तक गोरे अंग्रेजों की दलाली और मुखवरी कर रहते हैं जितन कि दादा जी का नाम लेते हुए क्योंकि अपना उतार जन्नायक थे आर्याने में एक लोग पिनिया थे यानिकि दादा के नाम पर संपेथिक लेके और किसानों को ठग कर और यह कह रहा भी मैं जन्टा का सेव को अरे सेव को सेव करना चाहिए दुसर्यां चोटा लाको अगर देविलाव का कुर्ता है तो तुरंत पार्ट के दसे यह पौकि यह पार्ट का मुखिया है और तुरंत बीजेपी एक मेंट से पहले अपने हर्याने की हितों को देखते हुए अगर जरासी भी स्राम है दूसियन चोटला में तो तुरंत स्थिपा दे देना चाहिए और ये जो तीनों किर्शिकाली कानुन जो ये कहते हैं 303 पार्लियमेंट मेंबर जो अपने आपको कहते हैं हम जनसेवक हैं किसी सब्सक्राइब कर रही है जो भाजपा आरेसस के लोग किसान के हितों की बात कर रहे थे पहले वो लोग आज देश के लिए समस्यां क्यों बनते जा रहे हैं इनके बापदादा पुर्खों की जद्परतिष्ठा जा रही है जो काले चोड की तरह 50 को ही एक अला जह देश लाया था क्यों नहीं वापिस ले रही ये करोना वाइरस से भी ज्यादा खतरनाक नमो द्धान में कहीं अधिकार है क्या कि आप किसी को भी गाली दीजिए और जो लोग प्रोटेस्ट साथ अरन तरीके से कर रहे हैं उन्हें देश के अंदर नहीं घुसने दीजिए नीरमोदी मेहुल चोक्सी जैसे लोगों को आप भाइफ भेज दीजिए आपने देखा होगा अभी दबाई कंपणी के जो सी हो थे वो भी बाहर चले गए तो कैसे गए आखिर क्यों गए यह सारा कहीं ने कहीं एक बहुत बड़ा शाजिस शंड्यंत्र पडियोग का नतीजा है जो देश को फिर से घुलाम बनाने की शाजिस बाचपारेसिस की लोगों तो तब तक चल हमें भारत की हर समस्या का शमाधान जिसके पास था आज वही देश की सबसे बड़ी समस्या बन चुका है तो इनको कानून तो वापिस लेना ही परेगा दलाली अब नहीं चलेगी देश जाग चुका है क्या होती है मैं बताता हूं यह कह रहे हम लोग तंतर पर विश्वास करने वाले लोग हैं लोग तंतर यानि कि लोगों के दवारा बनाया हुआ तंतर सतापित किया हुआ उसको कहते लोग तंतर यानि कि लोगों की समस्याव को समझना और हम लोगों के सेवक बनके रहेंग आज अगर शिक्षा इस देश के अंदर सबसे बड़ी बात है शिक्षा अगर सम्मान अधिकार शिक्षा और सवास्त है मूल भूत इस दर्ति के नागरिक के और पूरे वर्ल्ड में एक इकलोता हमारे भारत में नहीं यह तो 137 क्रोड लोगों का देश है जैन सिंका में दूस सद्यों सद्यों से है सरस्वती वीवे कानन जी थे अब वासी गिटन के अंदर जबान पर सरस्वती एक मिंट में ओकर दी थी गुरु तेक बादर जी हुए गुरु नानक देव जी हुए अल्ला को पर किरसं जी हुए जो यह कहते अपने आपके ना तो यह RSS RSS की फुल फ जैसे हमारे गुरुओं ने अब एक उत्ते है वही सहाधत सोरत वही यहां पर सहाधत और सोरत जो होई है उसके साथ लाखों लाखों कुर्बानिया मेरे देश के लोगों ने 90 साल हो गए ते देश को अजादी लाते लाते संद्धारा सस्ता उनकी करांटी को भूल गए यह सरकारी सकूल में वीवस्था क्या है प्राइवेट सकूला की वीस्था क्या है सिर्कारी होस्पिट्रलों की वीवस्था पष दिन यह अन्ग्रेज विलके इतना तो अंग्रेजों न हो नहीं मनमोहन सिंजी की शरकार के शमय अंतराष्टिय बजार में क्रूड वाइल की कीमत ज्यादा थी एक सो साथ रुपे परती बैरल डालर था और अभी तो मोदी जी जब सपत लिये थे उस समय तैसी रुपे था अब साथ रुपे 66 रुपे तक आ गया तब भी इतना मोदी गबड टैक्स है जो आम जनता को जहां करोना में रहात देना था वहां ड़कईती डाली जा रही है वह है हम घंगा शफाई नहीं कर सकते देश दर्म को गर्ठ में अन्तिम संसकार शोलहमाशं कार अंतिष्टि कहलाती है अब वह भी नहीं हो पाराया लोगों को नदियों में फेक दिया जा रहा अब ये कहीं बंगाल को खामियां मने खीस तो नहीं निकाल रहा है कि वह उतर प् अंतिम शंसकार भी तो नशिब होने देते यह ऐसी सरकार है लोगों को जागना होगा निंद से अगर नहीं जागे तो आने वाला समय बताएगा और कितनी मुशिबतों तोहाना तोहाना में नहीं इस पूरी बीजेपी को 303 पार्लियमेंट मेंबरों को हम आपके माध्डम से चैलेंज करना चाहते हैं यह कह रहे हैं आप बताएं नैशनल मीडिया पर बैठ करके तरह तरह की संग्या देते हैं किसानों को अरे तुम्हारे अंदर जराशी भी सरमीनगी है 84 और 6 परसेंट का आप आकड़ा लगाते हैं भई 6 परसेंट हरियाना और पंजाब और कुछ उत्तर पिसमी हिस्सा यही 6 परसेंट लोगों को MSP मिलती है उनके 89 परसेंट किसानों ने क्या गुना किया क्या आप कानून में MSP क्यों ने कर सकते जब MRP कानून में तबडिल हो सकती है तो आप लोगों को सिरमानी चाहिए आप इस देश के अंदादा के साथ खिलवार कर रहे है जागने की जरूरत है और ये तुवाना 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 नी पूरा हरियाना पूरा पंजाब पूरा रजिस्थान और कस्मीर से लेकर कन्या कुमारी टक बीजेपी वालो कहते हैं और इस मुवक्यी जथे अपको रहे हैं नायके जंता के सेवत कैते हैं आप क्या हो रहा है राज शाही कितरे सब्सक्राइब और कंमपनी को सब्सक्राइब कंपनी के अगर अधेश का बंदारन करने के आप अवसर देंगे तो वो किसी भी राष्ट्र के लिए विनास कारी होता है मेरा नाम रमेज छिक्कारा गाउजुआ जिला सोनीबच मेरे पिता जी लफ्टिडेंट कमांडर दयानन छिक्कारा और वही चेलेंज करता हूं तीन सथीन पार्लियामेंट मेमरों को आजो इंगलिस तो मुझे आती नहीं इंदी में मैं समझा जेता हूं क्यारा क्या है सफेद क्या है